बिटिया की जिज्ञासा है, अपने परिवार से ही, कोई प्रेमी परिवार से ही है, महाराष्ट्र से है। ક્યારેક વડીલોનો વ્યવહાર કહી ના શકાય, સહી ના શકાય, એ પરિસ્થિતિ કેવી રીતે ટેકલ કરાય? માનસિક શાંતિ વિક્ષિપ્ત થઈ જાય છે અને સંસ્કાર બોલવા દેતા નથી.
हम्म, सही है, बहुत लोगों की ये प्रश्न है।
जी।
कभी-कभी छोटे बच्चों का ये एक शिकायत रहता है कि बड़े हमको समझते नहीं हैं, और फिर वो जो कुछ बोल देते हैं, कह देते हैं, गुस्सा करते हैं। तो संस्कार के चलते, मर्यादा के चलते छोटे अपनी सामने जवाब नहीं दे सकते, और उसके चलते फिर वो जो एक सप्रेशन होता है अंदर अंदर अंदर, वो कभी ना कभी या तो उसको खुद को नुकसान करेगा, या तो कभी मर्यादाएँ टूट जाएगी। दो ही हो सकता है, या तो मर्यादाएँ टूट जाती हैं या आदमी सप्रेस्ड होने लगता है। मनोविज्ञान की दृष्टि से यह स्थिति अच्छी नहीं है। मुझे लगता है कि ऐसी स्थिति में यदि आप सही हो और आपको, आप निर्दोष होते हुए भी आपको डांटा जा रहा है या कुछ कहा जा रहा है, आप पर गुस्सा किया जा रहा है, कोई आपको समझता नहीं है, तो नंबर वन, हमारे संस्कार, हमारी परंपरा, हमारी मर्यादा यही कहती है कि उस वक्त तो सुन लो जो आप कर रहे हो अभी, लेकिन फिर उसको एड्रेस करना है। तो जब अगला शांत होए, यानी वडिल बुजुर्ग जब शांत होए, कभी अपने किसी सेवा से, अपने कार्य से उनको प्रसन्न भी तो कर सकते हो आप। और जब वो प्रसन्न हो, जब वो शांत हो, तब आज्ञा लेकर के और पॉजिटिव वे में आप अपनी बात तब रखो, क्योंकि तब वो रिसीविंग मोड पे हो सकते हैं। जब वो क्रोध में है, गुस्सा में है, वो रिसीविंग मोड पे नहीं है, वो एकदम एग्रेसिव है। उस वक्त आप कुछ करने भी जाओगे, सामने बोलता है, सामने जवाब देता है।
तेरी जीभ कैसे निकल आई, आदि आदि, फिर बात बढ़ती है। तो संस्कार और पद्धति यह है कि उस वक्त कुछ न बोला जाए, लेकिन फिर वो भीतर ही भीतर दबा हुआ रहेगा तो आपको नुकसान पहुंचाएगा। अतः आप अपनी बात कह सको ऐसा एक भूमिका, एक जमीन बनाओ, ये आपके ऊपर है। दो बात है, एक तो आप डांटने वाले अपने बुजुर्ग के प्रति नकारात्मकता से भर जाओ और कह दो कि ही और she will never understand me, मेरे साथ हमेशा इसी तरह से अन्याय ही होता है। पहले तो ऐसा क्यों होता है, मेरे साथ ऐसा क्यों होता है, उसमें मेरा कहां क्या दोष है, पहले ये जानने समझने की कोशिश करें और फिर इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है ये चिंतन करें। और थर्ड स्टेप है कि अंत में घर के ही हैं, अपने बड़े हैं, आप साथ ही रहते हैं, साथ यदि नहीं भी रहते हैं तो आपके हैं, परिवार के हैं, आपके बड़े हैं। तो किसी तरह से जब आपको कोई सेवा मिले, या तो आप सेवा लेकर के किसी तरह उनको प्रसन्न करके, और जब वो प्रसन्न होए, जब वो शांत होए, तो वो जो पुरानी फाइल है वो एकदम सकारात्मक ढंग से कि यदि आप आज्ञा करें तो मैं ये बात थोड़ा कहना या चाहता हूं या चाहती हूं, और फिर ये पूरा कह के आपको मुझे डांटने का पूरा अधिकार है, हम आपकी संतान हैं, आपकी डांट भी हमारे कल्याण के लिए है, हमारे भले के लिए है, आपकी डांट में भी आपका प्रेम ही है, लेकिन थोड़ी सी स्पष्टता मैं अपनी ओर से यदि आप आज्ञा करें तो करना चाहता हूं, फिर आप जो निर्णय करें, ये कह करके हम अपनी बात एक बार रख सकते हैं और रखना चाहिए। और तब अगला, यानी वो जो वडील है, बुजुर्ग है, वो भी एक बार रिसीविंग मोड पे होता है तो एक बार सुनेगा तो सही, और सुनने के बाद वो भी सोचेंगे, और सोचने के बाद उनको भी ये लगेगा कि नहीं, इसमें इसका भी एक पक्ष है और इस पक्ष पर थोड़ा विचार करने जैसा है। तो धीरे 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 फिर समाधान की ओर बात जाएगी और ये जो समस्या है उससे आप निजात पा सकते हो। It's not only, uh, इन योर फैमिली, या आप जहां काम करते हैं वहां भी यही लागू होता है। अपना जो बॉस है, अपना जो ऊपरी अधिकारी है, और बहुत सारा दुनिया में कपट और नाटक और एक दूसरे को पछाड़ने की वृत्ति, ये सब बहुत देखने को मिलता है। तो ऐसे में किस तरह से धैर्यपूर्वक और समझदारी पूर्वक और सद्भाव को सुरक्षित रखते हुए और सकारात्मकता को मजबूत रखते हुए आप हर समस्या का समाधान खोज सकते हो, उस पर विचार करना चाहिए। लेकिन बात सही है, आपके संस्कार आपको नहीं बोलने देते। ये विनम्रता, ये विवेक होना ही चाहिए, लेकिन एट द सेम टाइम वो सब दबती चली जाए बातें और कचरा बढ़ता चला जाए, ऐसा भी नहीं हो। अतः इस तरह से मेरे हिसाब से रखी जाए बात तो समस्या का अंत हो सकता है, हल हो सकता है।